नमस्कार दोस्तों, CINTAA Diary के वॉक थ्रू वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम कंप्लीटेड Shoot को समझेंगे। CINTAA Diary ओपन करने के बाद नीचे दिए गए चार में से आखिरी ऑप्शन पर टैप करें, जो कि कंप्लीटेड Shoot का ऑप्शन है। कंप्लीट Shoot के स्क्रीन के ऊपर आपको वह सारी एंट्रीज दिखाई देंगी जिस एंट्रीज का ऑथराइजेशन हो चुका है। ऐसी एंट्रीज जिनका ऑथराइजेशन नहीं हुआ है, जिसके बारे में हमने पिछले वीडियो में समझा, वह सारी एंट्रीज यहाँ आपको नहीं दिखाई देगी। किसी वजह से अगर आपको आपकी ऑथराइज की गई हुई एंट्री यहाँ नहीं दिखाई देती है, तो ऊपर की तरफ दिए गए सिंक बटन पर टैप करके डेटा सिंक करें। अगर आपका डेटा सिंक नहीं हुआ है तो वह एंट्री यहाँ नहीं दिखाई देगी। इसीलिए समय-समय पर एंट्रीज को सिंक करते रहना एक, एक बेस्ट प्रैक्टिस मानी जाती है। ऊपर की तरफ तीन फिल्टर्स दिए गए हैं जिससे आप अपना डेटा फिल्टर कर सकते हैं। पहला फिल्टर डेट का है, दूसरा प्रोडक्शन हाउस का है और तीसरा प्रोजेक्ट का है। यह तीनों में से किसी भी फिल्टर का इस्तेमाल करके आप अपनी एंट्रीज आसानी से ढूंढ सकते हैं। अगर आपको किसी एक एंट्री की डिटेल्स देखनी हो तो उस प्रोजेक्ट के नाम के ऊपर टैप करने से उस प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स आपको एक बॉक्स में दिखाई देगी। नीचे दिए गए क्लोज बटन पर टैप करके यह बॉक्स को आप बंद कर सकते हैं। कंप्लीटेड Shoot के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।